सबेस लंबे समय तक चलाने वाले टेलीविजन एसएचओ Yeh Rishta Kya Kehlata Hai ने अपनी उल्लेखनीय 15 साल की यात्रा में दुखद मौत के डॉक्टरशन की एक भावनात्मक tapestry बुनी है, जिससे दर्शकों का दिल टूट गया है और उनकी आंखें नम हो गई हैं। जैसे ही एसएचओ Akshara और Naitik की कहानी से Kartik और Naira की कहानी में बदल गया और अब Abhimanyu और Akshara पर केंद्रित हो गया है, इसकी स्थायी लोकप्रियता और प्रभावशाली TRPs कभी कम नहीं हुई है। Jay Soni के किरदार Abhinav का हाल ही में निधन एक हृदय विदारक क्षण था जिसने प्रशंसकों को स्तब्ध कर दिया। Abhinav और Akshara के रिश्ते को संजोया गया था, जिससे अनका जाना और भी दर्दनाक हो गया। इसके बाद Mohsin Khan द्वारा अभिनीत Abhir को जो पीड़ा हुई वह स्पष्ट थी। Naira की मौत का क्रम शो के इतिहास के सबेस भावनात्मक क्षणों में से एक के रूप में स्मृति में अंकित है। Naira और Kartik के बीच के प्यार ने उन्हें दर्शकों का दीवाना बना दिया था और अनेक अलगाव ने कई लोगों की आंखों में आंसू लदाए थे। इस भयावह घटना के दौरान Naira के गिराने की यादें आज भी रूह कैंपर डटी हैं। Naira के निधन के बाद Kartik का असहनीय दर्द उतना ही हृदय विदारक था, क्योंकि वह अथक रूप से अपने खोए हुए प्यार की तलाश कर रहा था। Shubham की चौंकाने वाली मौत और Ranveer की मौत, जहां Sirat को दोषी ठहराया गया था, ऐसे दृश्य जो दिल को छू गए, मार्मिक आखिरी पत्ता कहानी पर प्रकाश डाला गया। Naira की मौत के बाद Kartik और Sirat की प्रेम कहानी का एंड हो गया। अनेक एक साथ चले जाने से श्रृंखला में एक और भावनात्मक रूप से जुदा अध्याय जुड़ गया। Akshara की दुखद कहानी का असर दर्शकों पर भी पड़ा। अनेक बहनोई नील के निधन ने अनेक जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव लाए, साथ ही अनेक जुड़वां बच्चों को भी खो दिया। Akshara की सास गायत्री के किरदार में हिना खान ने भावनात्मक गहराई की एक और परत तब जोड़ी जब अनका निधन हो गया, जिससे अनका पोटा नक्श टूट गया। आखिरकार Akshara के रूप में हिना खान का शो से जाना एक यादगार पल था जिसने प्रशंसकों की आंखों में आंसू लदाई। यह Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि समर्पित अनुयायियों के लिए एक महत्वपूर्ण क्षति का संकेत है। इन दुखद डॉक्टरशियन ने न केवल अभिनेताओं की प्रतिभा को प्रदर्शित किया है, बल्कि शो की उल्लेखनीय यात्रा के दौरान दर्शकों के मन में भावनाओं का ज्वार भी पैदा किया है।